नमस्कार बपोना दूर्दचन समाचार साते हूं चो हमान गिनी समाचाने शरुत मान नजर करे हैदलेंस पर अर्बी सम्मुद्रमा नर्मदा नदीना मिलन स्थन नजिक भाड़ भूध मा विशाड बैरेश बंधाता खेती नी हजार हेक्टेर जमीन मा खारा शागडवत्ती अटक्षे तेवो दावो करेचे प्रदान मंत्री नर्मदा वगर ना भरूच के गुजरात नी कल्पना अशक्य गणावी यूरिया खातर नी काड़ा बजार अटकावामा नीम कोटिंग नो खत्रो पूर्य पूरो सफर रयोहवानू कहेचे ब्रदान मंत्री लिम्बेड़ी नो वेचान करी 40 करोड नी कमाणी महिलाओने थाई छे उदुनाथी जैनगर वच्चे शरू थाईली नवी ट्रेन अंतियोधा एक्सप्रेस नो वीडियो लिंक वड़े भरूच थी प्रदान मंत्री मोधी कराव्यो प्रारम रोजी रोटी कमावा माटे बिहार उत्तरपरदेश थी गुजरात आवनारा मजिरो ने अंडिजिव्ड ट्रेन नो लाभ मडशे प्रदान मंत्री बन्याबाद प्रथम वखत वतन वड़नगर पहुंचेला पोता ना पनोता पुत्र नो ढोल नगारा साथे लोकोई कर्यू भव्यस्वागत हेलिपेट थी मांडिने वड़नगर ना मारगों पर बनने बाजुए हेकरे ठेट जन मेदीनी निहाड़ी पीएम मोधी भाव विभोर प्रोर्षो दल्म्यान मारग मावती पोतानी शाडानी पीएम मोधी ये लिधी मुलाकात 293 थी पांच वरष ज्याँ पोते ग्नान मेड़ियू ए बीएम शाडानी पवित्र भूमीने कर्या वंदन शिक्षको तता विद्यार्थो ए गर्व भेर प्रदान मंत्री नू कर्यू स्वागत रोडशोबाद हाटकेश्वर मंदिर पहुंची भोड़ा शम्भू समक्ष शीष नमावता प्रदान मंत्री बिलिपत्र अरपन करी विधी पुर्वक पूजन अर्चंद्वारा भारत ना विकास माटे करी प्राथना वर्ड नगर्मा प्रदान मंत्री जी एम एरेस नी आधुनिक मेडिकल कॉलेज अन होस्पिटल रास्टर ने करी समर्पीत इंटेसिफाइड मिशन इंद्र धनूश नू पन करावियू लॉंचिंग आशा वर्कर्ष ने कार्यमा मदत रूप एवा आयम टेको एप सहित ना इटैबलेट्स नू वित्रण करता पी एम मोधी मिशन इंद्र धनूश नू मिशन जुम्बेश ना रूप मा उपाड़ी लेवा ले लोको ने प्रदानमंत्री नू आवान रसीची वन्चित गर्भवती महिलाव औने बाड़को नारोग्यने सून निश्चित करवा सरकानी प्रात्मेक तहवा नू जणावियू तबी भी सेवा बहतर बनावा पीजी मेडिकल नीच्छो हजार वधारानी बैठकोनी करी जहरात्थ गुजरात खुलामा शौचक्रिया मुक्त जहर थयू एबाबते आनंद व्यक्त करी सजाक्रहवा करी टकोर स्वच्ता अभ्यानने निरंतर चालू राखवा कर्यू आहवान अन्य वर्ड नगर ना एथ्यासिक महत्वने उजागर करता अन्य टूरिजम स्पोर्ट तरीके विक्सावानी करी जहरात्थ 25 वर्ष पुराणी आ नगरी देशनी एक मात्र जीवन्त नगरी होवानू जनावियू समाचार विस्तारती जो ये नर्मदा नदी दहेज पासे अर्बी समुद्रने मडे छे त्या भाडबुत गामनजीक विश्याड बैरेश बांधवाना प्रोजेक्ट नो भुमी पुजन भरूच खाते प्रदान मंद्र नरेंद्र मोधी करियू त्यारे गुजरात लूक माता नदियो नुपाणी वापरवानू अनोख उपाय करवामा गुजरात फरी अग्रेसर बन्यू होवानू सवनी जनावियू हतू बरूज खाते यूजायला कारेकरमा तैमने उधना अने चैनकर वच्चे शरू थाईली नवी ट्रेन अंतियो दय एक्सप्रेस नू मंगल प्रस्थान वीडियो लिंक वडे करावियू हतू तो जी एन एफसी द्वारा आकार पामेला नीम प्रोजेक्ट नोपन प्रहरम करावियू नर्मदाना वहन प्रदेश मादर्यानू खारू पाणी गुसी आउत वटके तिवा भाडभूत बैरेज ने परिणामे खेती वाडीनी जमीन बगडती अटक्षे तेने मोटो फाइदो सवे गणावियू हतो प्रदान मंदे नरेंद्र मोधी कईयू हतो के नर्मदा नदी वगर ना भरूज के कुजरात निकल्पना करवी मुश्केल छे बाड़बुत नजिक आकार पामनार मीठा पाणी नू विशाड सरोवर माची मारो माते उप्योगी तशे तो दहे जने हजीरावच्चे वाहन वेहवार माते कोज वेपन बनशे मान नर्मदा के बिना हम भरूज की कल्पना ही नहीं कर सकते अर्द्रश की जीवन रेखा ऐसे नहीं कहा गया है और जब से नर्दा का जल्द गुजराथ के अलग अलग भागों में पहुचा है गुजराथ को एक नया जीवन मिला है नई चेतना मिली है गुजराथ में नएया आत्मविश्वास पढ़ा हुआ है कि पिने के पानि का संकत और जब दुनिया सुन्ति दिख नर्दा के टट पर भरुछ को पीने का पानी नहीं है है तो दुनिया को हरानी होती थे उसी समय में चौंक गया था कि हमें कि पूरे परुछ जिल्लों को प्यासा नहीं रख सकते शुद्ध मीठा पानी उसका हग है उसका प्रबंध होड़ा चाहिए तो ये भाड़बूत पहरे जोजना समंदर के पानी के कारण 70-80 किलोमेटर हमारे किसानों की जमीन बरबाद हो गई कुछ पैदा नहीं हो रहा है हजारों बीगा जमीन तबाह हो गई हो जमीन को फिर से पुनर जिवित करना है पूरे नर्दा के तटपन आये हुए सभी गाओं को शहरों को अंकलेस्वर वो बरूच हो हांसोट हो दैज हो इनको पीने का शुद्ध पानी मुहया कराना है और इसलिए हचारों करोड रुप्यों किसी लागत से ये बेराज बनाने का गुजराज सरकार ने फैसला किया है मैं गुजराज सरकार को बढ़ाई देता यूरिया खातर नों गैर काया देसर वप्राश कारखाना मत तो होवा थी खेड़ूत ने खातर नी अच्छत बोगवी पढ़ती हाती तेथी नेम कोटिंग वड़े खातर ना काड़ा बजार रोकी शकाया होवानिवात व्रदान मंतरी एकरी हाती अब यूरिया का उप्योग किसी केमिकल फैक्तरी में नहीं हो सकता है इसका एक ही उप्योग हो सकता है और वो जमीन में फसल्ब के लिए उप्योग करना उसके सिवाए को उप्योग ही नहीं हो सकता है अब मुझे बताए यूरिया की चोरी गई की नहीं गई बीचालियों बीचोलियों की आवग गई की नहीं गई लोगों को जो बेविमानी का पैसा कमाते ते बंद हुआ कि नहीं हुआ अब ये चोर लुटे दे खटे होकर के मोधी के खिलाब सडियंत्र करेंगे कि नहीं करेंगे जड़ा बताओ ना करेंगे कि नहीं करेंगे मोधी के खिलाब नहीं नहीं हरकते करेंगे कि नहीं करेंगे लेकिन भाईयो बहनो ये मोधी है ये गुजरात की मिट्टी में पला बड़ा है गांधी और सरदार की धर्ती पे पला बड़ा और इसलिए अब तक देश को लुटने वाले कितने ही खटे हो जाएं आखिर कर इमानदारी चीतनी वाली है इमानदारी कभी हार नहीं सकती है और हम ये तक विश्वास लेकर के चले हुए लोग है यूरियाना नेम कोटिंग माटेनो काचो माल लिम्बोडी होवा थी हवे गांबडे गांबडे महिलाओ लिम्बोडी एकत्रकरी जीन एफसी ने तिना वैचान द्वारा सारी आवक कमाती होवानी वात अफ्रदान मंत्री करी हदी ये निम की फली गांगां निम के पैड होते हैं लेकिन कभी उसका उप्योग नहीं होता था आज जिस दिन गांवों में निम के पैड होते हैं जैसे आम के पैड के नीचे से फली खट्टे करने वाले लोग होते हैं जाबून के पैड के नीचे फली खट्टे करने वाले लोग होते हैं आज दिरे दिरे गावों में महिला एकटी हो करके नीम की फली एकत्र कर रही है और नीम कोटिंग के लिए कारखानों को बेच रही है और अभी आपको बताया कि भरूज के जी एनेपसी द्वारा ही जो नीम की फली खरी दी गई है इन गरीब महिलाओं को 40 करोड रुप्यों क कि आए हुई है 40 करोड रुप्य है उदनाथी जैनगर वच्चे शरू थाइली नवी ट्रेन अंतियोदय एक्सप्रेस ने लिली जंडी बतावी विदाय करया बात प्रदान मंत्री कयों हतो कि आखी गाडी रिजर्वेशन वगर नी होवा थी गरीब प्रवास्यों गम्मे त्यारे वतन जवा माटे आ गाडी नों उप्योग करी शक्षे अभी अभी शूरत स्टेशन से अंतियोदय एक्सप्रेस बिहार के लिए रवाना हुई महनत कस इंसान मद्दुरी के लिए अपने बूड़े माबाप को गाउं में छोड़ करके गुजरात में काम करने के लिए आता है लिकिन त्योहार के समाएं सामान्य दिवस्ववएं उसको सीधा अपने बतन पहुंचने में अनेक दिक्कते होती है खास करके बिहार उत्तर प्रदेश के मेरे भाईयों बहनों को इन दिक्कतों का सामना न करना पड़े वासानी से जब वतन जाने की इच्छा करजा जा पाएं और इसलिए लंबे दुरी की रेल सेवाओं पर हम बल दे रहे हैं देश दुनियामा बेजोड किर्ती प्राप्त करनारने वतन माथी मरता शाबाशीना बेशब्द सव्थे मुल्यवान लागे तेवू पनोता पुत्रनों भाउना मैस्वागत वडनगरे करियू ते घटना हावे इथियासमा स्थान पामी चुकिशे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदीनू वडनगर मा रोकाण इटलू भाउनात मगहतू के अडी त्राण कल्ला क्या पसार थे ग्याते नी खबर फक्त विदाय समयच पड़ी हती। दर्ती ना छोरूनू अभिवादन करनार वडनगर निवाद प्रस्तुत छे। प्रधान मंत्री पदे पहुंचे बाद पहली वखत पोताना वतनमा आवेला पनोता पुत्रनों सतकार करवा माटे। वडनगर नी जनताये तमाम गली सडक छलकावी दी दी हती। जे गली महल्लामा बाडक नरेंद्र तरीके पोते रम्या हता। शिशुकार वितावी हतो जे पोते शिक्षण लिधु हतु ते तमाम स्थर उपर आँख मांडी ने जोई रहला प्रधान मंत्री ना मानस चक्षू पाछड जिनगी नो फ्लेश बैक दोडतो होई तेवु कडी शकातु हतु। जनम भोमका वडनगर नो रून अदा करवा माते मेडिकल कॉलेज खुलवा थी मांडी बस स्टेशन अने रेलवी स्टेशन ना आधुनी करण माते ना प्रोजेक्ट नी भेट आपनार प्रधान मंत्री मोधिये। गामना दिक्रा तरीके सहज भावे सवने पूछी हतु। के तमने आटलो विकास खरेखर गम्यों छेने। सर्मिस्ता तलाव ए वडनगर नो आतमा थे। अने सर्मिस्ता तलाव नो शुषवबान ए वडनगर ने तुरिस्टों माते नो मोटू कैंद्र बनावी छेक्ट। एमा एक सुचन आवी छे कि जो हेंगिंग ब्रीज बने तो वाह चार चान लागी जाए। बना वोचे हैं? ना बना वोचे हैं? पन साचव शो? जरा जबाब तो आप वह हैं? आप अब हैं? अया फ्ल्च अब भीज बने तो तम ने गमशें? आप मेडिकल कॉलेज बनी तो गमी vendor मेल ऐ चाह चार आप शरस न वुब विकास जोई है छे, विकास जरूरी छे, तो तमारा सर्मेश्टा तलावनू विकाईन काई करी छे। आज न सिर्फ हिंदुस्तान का पूरे विश्व के पुरातत्व विदों के आकर्शन का वो कारण बना है। एक जीवित नगर रहा है, कभी न कभी लोग यहां रहे हैं। यह नगर किसी भी कालखट में मुर्टपाई नहीं हुआ। हुएन संग जो चाइनीज फिलोसा पर यहां आये थे, जब उन्होंने भानत ब्रह्मन किया, तो वो बढ़नगर में लंबे अर्शत तक रुके थे। और हुएन संग ने लिखा था कि बढ़नगर में सैक्ड़ो साल पहले बगवान बुद्ध के विक्षों की सिक्षा दिक्षा की वबस्ता थी, और जब मैं चीन गया, तो चीन के राध्पती हुएन संग के हाथ से लिखी हुई नोट्स उन्होंने मुझे दिखाई। और खुद ने मुझे पढ़ करके सुनाया कि देखो ये तुम्हारा गां वडनगर जो पहले आनंदपूर से जाना जाता था, ये इसका वर्णन ये हुएन संग ने किया है और पूरा वणनन उन्होंने मुझे पढ़ करके सुनाया और इंट्रेपर्टर ने उसका ठांसले करिहती. वडनगर नी माटी ना संसकार ने प्रता पे आखा देश नी जवाबदारी स्विकारवाच इटले शक्ती पोते गेडवी शक्या होवानू खेता. प्रदान मंत्री कईू हतू के हाटकेश्वर इटले के भोडाना थे पोता ने आक्षे बाजी नो विश्पान पच्चावानी शक्ती आपी छे. मैं यात्रा बडन गरती शुरू करी हाटकेश्वर न आशिरवाद दिने करता करता आवे भोले बाबानी नगरी कासी पोंची गयो छो. आपन भोले बाबानी नगरी चे ये पन भोले बाबानी नगरी चे. अहीं आभी सिवजी बिराज मांचे त्या पन सिवजी बिराज मांचे अने आ भोला बावान आशिर्वात अने भोले बावान आशिर्वात दी एक ताकात होई चे अने कदा जे ताकात है च आ गामनी मने मलेली सवथी मोटी शक्ती चे बोले बाबानी ताकाचे जहर पीवानी बोले बाबानी ताकाचे जहर पचावानी 2001 थी आप बोले बाबाना आजिरवाची जहर पचावानी ताकाच मणीजे एना कारणे भल भला जहर ओकना रहो होई तो पड एने पचावी ने मात्र मात्र भुमिना कल्याण माटे जीवन लगाल पर हो जो लगाल पराईगता दुनिया भर्ना मानसन मान अने इनाम आगण वतन माथी मर्ती शाबाशी नो मुल्य सौती वधू मुल्यवान होवानी वड़नगर ने टकोर करी त्यारे प्रदान मंत्री नी आँखना खुणा बीना थाई गया हता दुर्दर्शन समाचार अमदावाद कैवाईचे के धर्ती उपर जन्मधारन करतू प्रत्पेक बाडग साबीती आपे छे के इश्वर हजू मानव जात्ती था क्यों नथी परन्तो नवजाद शेशुनू जीवन अल्प जीवी रहे नहीं ते माटे रसी करणना आशितवाद तेने आपवाज जरूरी छे मिशन एंद्रदनू शेटर सघन रसी करण जुमबेश नो रस्ट व्यापी प्राहरम करवा माटे वतन भूमी वड्नगर नी पसंगी करी प्रदान मंत्री एक खास संकेत पणा प्यों छे तबी विशिक्षन व्यापा पवधारवाथी मांडी आशावरकर नी भूमी का विशे प्रदान मंत्री ये रजू करेले दूरन देशी नीचलक प्रस्तूत छे मादरे वतन वड्नगर मां प्रदान मंत्री मोधी नुरोकाण एथ्यासिक नगरी नी आधुनिक काया पलट करे तेवी अनेक भेट आपनार बनी रही हती जंगी खर्च बनेली मेडिकल कॉलिज ना लोकार पणगाउ तेमने होस्पिडल मां लटार मारी हती अने मेडिकल स्टूडन्ट ने पण माड़े हता नौजात शिशुने जिंगी नू अभय वच्छन आपता सगन रसी करण माटे ना मिशन इंद्रधनुष नू प्रहरंब अहीती करावा माटे खुद प्रधान मंत्रिये बाड़क ने रसी पिवड़ावी त्यारे वातावरन मा ताडियों नों गड़गडाट गाजी उठ्यो हतो हमारे देश में टीका करण उन्नी सो पचासी से चल रहा है लेकिन वो एक सरकारी तोर पर चलता था हमने इसको जन अंदोलन में परिवर्तित करने का प्रयास किया है और फिर एक बार इंद्रगनुस मुमेंट को चलाया है आने वाले चार महिने तक हर महिने साथ दिन ये टीका करण का मुमेंट चलेगा और जो बालक टीका करण से वंचित रह गए हैं उनको खोज खोज करके टीका करण करवाये जाएगा क्योंकि किसी घर के अंदर बालक अपाहिज नहो गंभीर बिमारी का शिकार नहो और गरीम माबाप को बहुत बड़े आर्थिक बोज का संकट बनना न पड़े इसके करके पुन्य कमाते हैं उससे भी जादा इंद्र धनुस के टीका करण के लिए अगर बच्चों को खोज करके गरीब माकाव समझा करके आप टीका करवाद होगे वो बच्चा बड़ा होगा अगर स्वस्त रहेगा तो उसके आशिरवाद आपके खाते में जमा होंगे एंसीजी के कैड़ेट हो स्कूल कालेज हो एनसेज के कैड़ेट हो समाग की एंजीओज हो धार्मिक संस्ताय हो जिन जीलों में हम पीछे रह गये हैं उनका च्यायन किया गया है उन जीलों पर आप सकती लगाए समय लगाए और गरीब मा के बच्चों को सुरक्षा की गारं रदय रोगनों हुमलों खाडवा माटे वप्राता स्टैंड ना भाव गरीब ने परवडे तेवी सपातिये लाववाने महनत सफ़र था होवानू कहता प्रदान मंत्री मोधी उमेरु हतो के गरीब मां बहन दिक्रीनी विना मुल्य सारवार माटे दरेक डॉक्टर महिना मा एक दिवस फाडवे डॉक्टरों से आवान किया था कि आप बहुत कमाते हैं अच्छी सेवा भी करते हैं सामाजिक जिम्मेवारी भी निवाते हैं लेकिन आप हैं जिनको बेक काम और भी बता सकता और मुझे खिशी खुशी है कि देश के लाखों डॉक्टरों ने मेरी उस बात को माना और अप कार्थरा की थी अगर आप गाइनेकोलोजिस्ट डॉक्टर है आप महिने की नव तारीक अपने दवा खाने के बार बहुट लगा दीजिए कि कोई भी गरीब प्रसूता माता आएगी तो हर महिने की नव तारीक गरीब प्रसूता मा की मेडिकल चेक अप करने का काम दवाई देने का काम मुफत करेंगे और मुझे खुशी है कि पिछले एक साल में करीब 80-85 लाग ऐसी गरीब माताओं को डॉक्टरों ने मुफत में दवाई दी और उनकी जिंदगी में एक नया विस्वाफ पैदा करने का काम की मैं गुजरात सरकार का अभिनंदर करता हूँ कि गुजरात सरकार ने खुले में सौच से मुक्ती का एक अंदोलन चलाया और आज पुरा गुजरात खुले में सौच से मुक्त हुआ है लेकिन इसको और सतक रहना पड़ेगा ये पुरानी आदद वापिस लोटेंने बें देर नहीं लगती है अगर प्रेत में पुर्वक हम कोशित करेंगे तो इस बिमारी से हम अपने आपको बचा सकते हैं और अभी यूनिसेप का कहना है कि अगर स्वच्छता है तो एक गरीब का सालाना पचास हजार रुपिया बीमारी के पीछे खर्च से बच जाता है गरीब के घर में अगर एक बिमार हो जाता है पुरा घर का कारोबार बंद हो जाता है अस्पदाल के चक्कर काटने पड़ते हैं नए खर्चे करने पड़ते हैं आए बंद हो जाती हैं अगर गरीब को स्वास्त की सुविधा देने की पाहली गरंटी है हम सफाई पर बलते हैं देश मा डॉक्टर नी अच्छत दूर करवा मातरी लोगसभाना चार मत विस्तर दीठ ओचा मा ओची एक मेडिकल कॉलेज बांदवानों निर्धार प्रधान मंत्री व्यक्त करे हो तो दो या त्विन लोगसभा या चार लोगसभा के बीच में एक मेडिकल कॉलेज पुरे देश में निर्माण करना और मेडिकल कॉलेज के लिए प्रोफेसर चाहिए और इस साल हमने पोस्ट ग्रेजुएशन में छे हजार सीटों का इल्जाफा कर दिया कई लोग इसकी दोक्तर बनाने हैं तो अच्छे प्रोफेसरों की भी जरौत पड़ेगी और पीजी के स्टूडन के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए हमने छे हजार नई सीटों का एलान कर दिया और मुझे भी स्वात है आज जो दोक्तरों की कमी महसुस कर रहे हैं उस कमी को पुरा करने का काम इसके द्वारा होगा तलामत मात्रुत्व जुंबेश मां घर्बधारन करनार प्रतिक महिलानों टेटा एक कॉंपुटर मां दाखल कराया बाद तेनी डाउंस्ट्रिंग सेवा आशा कारेकर सुधी पहुंचारती आई एम टेको एप प्रधान मंत्री ये चाहता हूं और इस गाउं के बेटे के नाते कर रहा हूं तो उन्होंने जो एपीमसी का फिर से शुरू करने का निर्ड़े किया है मैं उनका स्वागत करता हूं उनको बढ़ाई देता हूं जो ये टैबलेट आज इन हेल्थ वरकरों को दी गई है उसके करदेली हर गाउं म जो जानकारी होगी तुरंट भर दी जाएगी और सीथी हेट क्वाटर पे वो तुरंट पहुंचेगी लेकिन ये जो योजना है उसका नाम जड़ा बड़ा कठीन है आई एम टैक करके पूस्तों भी रखा है तो मैंने बहुत सिंपल कर दिया है और मुझे लगता है मैं नह जवाले करीद्गे आप इसको टेक्न कक्नलोग लगा मुझे लगता है गाउं में यहीन वो तुमारा टेको ूंक्याश्य कर Что The आ आयन टेको तमारा आरोकेने मोटो टेको करे एवु एक मोटु काम आना द्वारा थवानू छे लोक लागणी नी नाड़ पारखवामा अत्यंत प्रविन गणाता प्रधान मंत्री ये बाड़क माटे संजीवनी साबेत थनार मिशन इंद्रधनूष लांच करवा माटे मादरे वतननी पसंद्गी वड़े खास संदेश आप्यों छे दूर्दर्शन समाचार अमदावाद आसाथे चाबुलेटे ने समाप्ताय चे नमस्कार कर दोर्दर्शन सम्कार